Hello everyone, welcome back to the channel. आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही टेस्टी और creamy phirni की recipe, जिसे हम चावल से नहीं बल्कि sooji से बनाएंगे। ये एकदम परफेक्ट बनती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। video के एंड में मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगी जिससे आपकी phirni एकदम परफेक्ट बनेगी। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे sooji. मैं यहाँ पे छः से सात बड़े चम्मच sooji ले रही हूँ। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक बड़ा कप गर्म पानी और इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गर्म पानी डालने से sooji एकदम सॉफ्ट हो जाएगी और वो थोड़ी सी फूल जाएगी। हमें sooji को रोस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ऐसा करने से हमारी sooji कच्ची भी नहीं रहेगी। हम इसे 10 मिनट के लिए सोक होने के लिए रख देंगे। अब मैंने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा kesar. इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच गर्म दूध। एक बार इसे अच्छे से मिक्स करके हम सोक होने के लिए रख देंगे पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि kesar का एक प्यारा सा कलर इस दूध में आ जाए। अब phirni के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक लीटर दूध। दूध में जब एक बॉयल आ जाएगा, हम फ्लेम को लो से मीडियम पे कर देंगे और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल दूंगी पाँच से छः साबुत Elaichi. आप चाहें तो Elaichi पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस दूध को हम तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये अपनी क्वांटिटी का आधा नहीं हो जाता। आप फ्लेम को लो से मीडियम पे ही रखें और दूध को बीच-बीच में इस तरह से चलाते रहें ताकि दूध नीचे ना लगे। अब 10 से 15 मिनट के बाद दूध अच्छे से रिड्यूस हो गया है। मैं इसमें से Elaichi को निकाल लूँगी क्योंकि Elaichi का फ्लेवर दूध में अच्छे से आ गया है। अगर आप Elaichi पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे इस स्टेज पे ना ऐड करें। अब हम इसमें डाल देंगे हमारी भिगोई हुई sooji. Sooji डालने के बाद आप इसे अच्छे से एक बार मिक्स करें ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहें, यानी कि कोई भी लम्स ना रहे। इसे एक बार अच्छे से मिक्स करके हम इसे cook होने देंगे पाँच मिनट के लिए, जब तक कि थोड़ी सी थिक ना हो जाए और sooji हमारी इस तरह से फूल ना जाए। अब मैं इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि दूध नीचे ना लगे। अब इस स्टेज पे मैं ऐड करूँगी एक कटोरी चीनी। जिस कटोरी से मैंने sooji ली थी उसी कटोरी से मैंने चीनी ऐड की है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। चीनी थोड़ा सा पानी छोड़ेगी, इसलिए हम इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से cook कर लेंगे जब तक कि ये थोड़ी और थिक ना हो जाए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हमारा भिगोया हुआ kesar. इसे भी हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब आप देख सकते हैं कि हमारे केसर का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा ब्राइट आया है। इसमें हमने किसी भी आर्टिफिशियल कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। इसकी मैं आपको एक टिप दूंगी, केसर को सोक करने के बाद आप उसे एक बार अच्छे से क्रश कर लें। इससे आपके केसर का फ्लेवर और कलर बहुत ही ज़्यादा निखर के आएगा। अब केसर डालने के बाद आप इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से cook कर लें। अब इसमें डाल देंगे चॉप की हुई पिस्ता और बादाम। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप इसमें वो डाल सकते हैं। एक बार इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारी phirni एकदम रेडी है। इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे और फिर इसे हम सर्व करेंगे। अब phirni को मैं सर्व करूंगी एक मिट्टी के बर्तन में। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे एक नॉर्मल कटोरी में भी सर्व कर सकते हैं। मिट्टी के बर्तन में सर्व करने से phirni में जो मॉइस्चर होगा वो ये बर्तन सोख लेगा और phirni हमारी एकदम थिक बनेगी। अब गार्निश करने के लिए मैं यहाँ पे चॉप किए हुए पिस्ता और बादाम का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे आप एकदम चिल सर्व करें, इसे बनाएं और इन्जॉय करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कर दें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें। Thanks for watching this video.